अगर आप सभी पुलिस स्टेशन विजिट करते हैं, पुलिस स्टेशन जाकर FIR लिखाना चाहते हैं और पुलिस स्टेशन में FIR लिखाने जाते हैं, वो हर बार की तरह एक चीज पुलिस स्टेशन में बड़ी कॉमन है कि पुलिस वाले आपकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं होते, वो आपकी FIR लिखने के लिए रेडी नहीं होते, न जाने किस रीजन की वजह से। आप कोशिश कर लीजिए, FIR आपकी नहीं लिखी जाती है। इस कंडीशन में आप एक सौ छप्पन तीन सीआरपीसी में ऑनरेबल कोर्ट के माध्यम से FIR लिखाना चाहते हैं। अब ऑनरेबल कोर्ट के माध्यम से जब आप FIR लिखाने जाते हैं तो वहां पर भी इतना इजी नहीं होता कि आपकी FIR एक झड़ में लिख जाए। उसमें आपसे मूलभूत तीन प्रश्न पूछे जाएंगे। वो प्रश्न कौन से हैं मैं बताऊं इससे पहले हर बार की तरह मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पहली बार आ रहे हैं या अभी तक आप लोगों ने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ एक हम्बल रिक्वेस्ट और है कि अगर आप लोग मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हैं, किसी मुद्दे पर मेरा लीगल ओपिनियन चाहते हैं या मुझसे मिलना चाहते हैं तो अपनी अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराकर लखनऊ, Delhi, Allahabad आ सकते हैं या मुझसे आप टेलीफोनिक कन्वर्सेशन करा सकते हैं। चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, जब पुलिस वालों के पास आप जाते हैं, पुलिस वाले आपकी FIR लिखने से मना कर देते हैं, जो भी आपने कंप्लेंट दी है, तो आप एक सौ छप्पन तीन में कोर्ट जाते हैं। कोर्ट में जज साहब आपसे देखिए तीन प्रश्न पूछेंगे। पहला प्रश्न वो आपसे पूछेंगे, क्या जो आपने शिकायत दी है वो संज्ञेय अपराध है, यानी कि कॉग्निजेबल ऑफेंस है। देखिए, FIR आपकी तभी होगी जब वो कॉग्निजेबल ऑफेंस होगी। जब वो फर्स्ट इंस्टेंट में FIR लिखने योग्य होगी तो वो कॉग्निजेबल ऑफेंस होगी, तो इस कंडीशन में पुलिस को वहां FIR लिखने के लिए आदेशित किया जाता है। और अगर नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है तो वहां पर एनसीआर दर्ज होती है। ठीक है, कॉग्निजेबल ऑफेंस होगा तो FIR दर्ज होगी, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस होगा तो एनसीआर दर्ज होगी। दूसरी चीज आप जान लीजिए, जब एक सौ छप्पन तीन में आपको FIR करानी होती है तो उससे पहले क्या होता है कि आप पुलिस स्टेशन अप्रोच करते हैं, पुलिस वालों के पास जाते हैं। पुलिस वाले अगर आपकी नहीं बात सुनते हैं पुलिस स्टेशन पर, तब आपको क्या करना होता है, आपको उनके सीनियर ऑफिसर्स को लिखित शिकायत करनी होती है। तो कोर्ट में आपसे पूछा जाएगा, क्या आपने उक्त घटनाक्रम की शिकायत पुलिस वालों के सीनियर अधिकारियों को दी थी? ठीक है, तो सीनियर अधिकारियों को रिप्रेजेंटेशन अगर आपने दे रखा हुआ है तो उसकी रिसीविंग लगाइए। इसीलिए मैं कहता हूं कि कोई भी कंप्लेंट अगर पुलिस ऑफिसर्स को करनी हो, सीनियर अधिकारियों को करनी हो, तो बाय पोस्ट भेजिए और उसकी रिसीविंग आप लगा दीजिए। ठीक है, उसके बाद आपसे क्या पूछा जाएगा कि क्या आप जो है FIR जो लिखाने आए हुए हो कोर्ट में, वो आप अप्रोप्रिएट है कि नहीं है। हाँ, थर्ड क्वेश्चन जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा, जब आप ये दोनों स्टेप उठा लेंगे, यानी कि पहला आप बता दोगे कि फर्स्ट इंस्टेंट में जो है आपकी FIR जो है बनती है, मतलब कॉग्निजेबल ऑफेंस की है। सेकंड इंस्टेंट में आप बताओगे कि आपने सीनियर ऑफिसर्स को अप्रोच का हुआ है। तो तीसरे में क्या होगा, पुलिस से जो है कोर्ट जो है एटीआर मंगा लेगी, यानी कि एक्शन टेकन रिपोर्ट मंगा लेगी कि आपने क्या एक्शन लिया इस जो है कंप्लेंट के ऊपर। अब फिर आपको बताना होगा कि आपके मैटर में पुलिस को तहकीकात करने की जरूरत क्यों है। जब आप ये सारी की सारी चीजें एक्सप्लेन कर ले जाओगे, एटीआर मंगाने पर जो है पुलिस को जवाब देना होगा कभी कभी पुलिस कह देती है कि केस जो है criminal केस नहीं है, सिविल केस है, इसलिए इसकी FIR लिखने की जरूरत नहीं है। लेकिन फिर क्या होगा, एक सौ छप्पन तीन में कोर्ट ऑर्डर कर देगी आपकी FIR लिखने के लिए। उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, इससे आपकी जानकारी बढ़ी होगी। अगर जानकारी बढ़ी है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोगों ने मुझे Facebook, Instagram, Twitter पर अभी तक फॉलो नहीं किया तो प्लीज फॉलो करिएगा। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।